कमलेश घर आ गया था, वह जोरा से खाली हाथ लोट कर नहीं आया था, बलकि विचारों के एक नई रोशनी लाया था, वह परिवार को पच्री पर लाने की एक अभूतपूर वियोजना पिता को बता रहा था, बले न्यू ब्रेंट टेंपो खरीद रो है, इसलिए अपने 12th फिल हो जाने के बाद, उसे अब कोई भी नौकरी नहीं मिल सकती, उसे अब किसी कामदंदे के बारे में ही सोचना चाहिए, इसलिए उसे कमलेश की योजना पियोगी लगी, उसकी आसपास के सभी रड़के यही सब तो कर रहे हैं, कोई टेंपो चला रहा है, कोई इलेक् जमीन थी, वे खेती कर रहे हैं, मनुच के पिता और चाचा दोनों के पास खेती के नाम पर केवल तीन भीगा जमीन ही थी, जिसमें साल भर के लिए खाने लाये गेहूं के अलावा कुछ नहीं होता था, इसलिए धंदे के अलावा उनके पास कोई दूसरा विकल्प नहीं देकिन पिता के पास टेम्प खरीबने के पैसे नहीं थे, उन्होंने बहाना बनाया, टेम्प चला के घर की इज़त बिगाड़ोगे, पढ़ो लिखो परिवारे मारो, पिता का इंकार सुनकर दोनों बेटे चुप हो गए, पर माने पिता से लोहा लेने का मन बना लिया, व पा, बहुत इज़त है तुमारी, घर कर जाके उदार मांगती हों, तब इज़त न जावती, मोड़ा मैनत करके कचु करबो चा रहे हैं, तो जे मदद कर भी के जगे टांग अढ़ा रहे हैं, मा का उलहाना सुनकर पिता ने मौन साध लिया, अगले दिन सुबह, जब मा पिता को टेंपो खरीदने के लिए मनाने की कोशिश करेगी, पर पिता जो पिछले सबा महीने से नौकरी पर ध्यान दिये विना घर पर ठीके हुए थे, उन्होंने आज अचानक वापसी की तयारी कर ली, पिता ने कहा, बहुत काम पेंडिंग है आफिस में, मैं आब निकल जल्दी रोटी बना, खा के जाओंगो, मा को पिता पर बहुत क्रोधा रहा था, लेकिन जाते समय पिता को कुछ सुनाना उसे उचित नहीं लगा, पिता नौकरी पर चले गए, ऐसा लग रहा था कि पिता के जाने के साथ ही टेंपो खरीदने की योजना पर विराम लग गय है, लेकिन कमलेश के अगरी सुबह फिर से जित करने पर मा ने कहा, बाप तो तयो एन मौका पे भजी गयो, अब मो से का चाहत है, मैं कांसे 40,000 ले आओं, बहुत देर चर्चा होने के बाद मिशकर्ष निकला, मा बुली, 10,000 तो मो पे रखे हैं, 30,000 पंडित काली चरन से उ लख देऊंगी, 40,000 में बल्ले का सेकेंड हैं टेंपो आ गया, उमीद और विश्वास से भर गया पूरा परिवार, कमलेश ड्राइविंग सीट पर बैठ गया, किराया इखटा करने की जिम्मेदारी कंड़क्टर मनोज को मिली, मनोज ने सबारियों को आकशित करने के टेंपो, सवारियां लिये, मुराना की और बढ़ गया, विवसाई की अच्छी शुरुवात रही, रात को घर आकर मनोज ने आज की कमाई के 200 रुपे मा को दे दिये, मा दोनों बच्चों के इस तरह पैसा कमा कर लाने की कारण भावुख हो गई, दिन भर की महनत की बाद म मनोज का चहरा रोखा हो गया, बाल धून से सन गए, शर्ट मटमैली हो गई, होट पपड़ा गए, बच्चों की हालत देखकर मा की आँखों में आसु आ गए, मनोज ने मा को रोते हुए देखा तो से गले लगा लिया, उसने कहा चिंता काई कर रही है, अब तेरे मोडा कम लगे हैं, लग भग एक महिने तक टेंपो चलता रहा, रोज शाम को दो सो धाई सो रुपए दोनों बिटे कमा कर लाते रहे, मा को लगा यदि इसी तरह टेंपो चलता रहा, तो जल्द ही उधार पटा दिया जाएगा, फिर एक दो साल में नया टेंपो ले लेंगे, पिता माँच टेंपो जैसे ही बागचीनी चौराहे पर पहुचा, वहाँ पुलिस की चेकिंग चल रही थी, सिपाही ने मनोच को टेंपो साइड में लगाने का आदेश दिया, मनोच ने लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन दिखाते हुए सिपाही से पूछा, क्या बात है दिवान दूर सड़क के किनारे बने बागचीनी थाने में ले जाने लगा, मनोच और कमलेश टेंपो के पीछे दोर लगा रहे थे, तभी पास से बालाजिवस सर्विस की बस निकली, उसका कंड़क्टर दर्वाजे से अपना से निकाल कर जोर से चिलाया, काई रे कही थी ना, जार ओर पर टेंपो चलाव बुला देंगो, अब चला टेंपो, यह वही कंड़क्टर था जिसका जगड़ा बल्ले से हुआ था, वह टेंपो को पहचान गया था, मनोच ने जब उस कंड़क्टर की बात सुनी, तो समझ गया कि वे लोग बस ऑपरेटर के शड़ियंत्र का शिकार हो गए है, थानेदार 55 साल का पका हुआ था, मनोच ने डरते हुए थानेदार से कहा, सर मेरो टेंपो कि सारे कागत सही है, फिर पे टेंपो को थाने में बंद कर दिया है, थानेदार ने दिवान को आदेश दिया, दिवान जी बहार फर्यादी ब करने वाले इस युवक का नाम दिनेश था, जो कि पुलिस का मुखबीर भी था, थानेदार ने दिनेश से पूछा, बता दिनेश क्या फर्यार लेकर आया है, दिनेश ने जैसे रटा हुआ बाग के बोलना शुरू किया, मैं और मेरा दोस्स मोटर साइकल से जा रहे थे, पहना शुरू किया, सुन लिया दोने, एक तो सड़क पर एक्सिडेंट करता है, उपर से जबान चलाता है, मनोज रुआसा होते हुए बोला, यह आदमी छूट पोल रहा है, हमसे कोई एक्सिडेंट नहीं हुआ, थानेदार अब अपने असली रूप में आ चुका था, थानेदार में अपना काम बखू भी कर दिया था, मनोज और कमलेश के पैरो तले जमीन खिसा गई, दोनों को आशो बहने लगे, पर थानेदार नहीं पसीजा, दोनों को दीवान ने लौक अप में बंद कर दिया, दोनों का रो रोकर बुरा हाल था, वे डर के मारे काप रह थे, उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि अब कहा जाएं, किस से मदद मांगे, दो गंटे बाद दीवान ने उन्से कहा, तुम दोनों को राद बर थाने में बंद नहीं कर रहे हैं, यही गनीमत है, थानेदार साहब बहुत रहम दिल है, अब जाओ, लेकिन अब यह टेमपो त अब कोट से छुटने का मतलब है कि उनका टेमपो भी यहां खड़े-खड़े कबाड हो जाएगा, थाने से छुटने के बाद, दोनों अपनी जान बचा कर भागे, दोनों का पुलिस से यह पहला सामना था, उनके लिए थाना रक्षक नहीं, भक्षक बना था, रात हो गई इसलिए अब कोई बस या टेमपो सड़क पर नहीं था, दस किलोमेटर पैदल चलकर दोनों अपने काव पहुँच गए, निराश, दुखी, तूटे हुए पराज़त से, आखें आशों से अफ़्ी भरी हुई थी मा को देखकर मनोज, फूट फूट कर रो पड़ा, घटना सुनकर मा की आँखों में भी आँसु आ गए, घर को पट्री पर लाने की उम्मीद जो कुछ दिन से बन रही थी, अचानक ही चकना चूर हो गई पर माने हिम्मत नहीं हारी, उसने मनोज को दिलासा दिया, सब ठीक हो जाएगा तुछ चिंता ना करे रात बर मनोज छत पर पड़ा रहा, उसे नीन नहीं आई, जागता रहा वह सारी रात रात बीच चुकी थी, सुबह हो चुकी थी, कल की बेबसी ने जो आँसु बहाए थे, वह सूख चुके थे जिन सपनों को लेकर नया व्यवसाय शुरू किया गया था, वह सपना तूट गया था पिछले एक महिने में आर्थिक रुप से कमजोर परिवार को संभालने की कोशिश की जा रही थी, पर अचानक सब बिखर गया मनोर चाहता था कि कोई उसके मन में उमर गुमर रहे तूफान को थाम ले, वह अपने दोस्त राकेश की घर चला गया उसने बिना भुमिका के अपने मन के क्रोंद को राकेश से कहना शुरू किया जो लोग महनत करके इमानदारी से दो वक्त की रोटी कमाना चाहते हैं, उनको ही पकड़ के थाने में बंद कर दिया जाता है पुलिस ऐसा से लोग करती जैसे हम चोड लोटे रहे हो, जिसके पास पांच-पांच बसे हैं, पैसा है, क्या सड़क उनके बाप की है, गरीब अपने टेंपो न चलाए इतना कहकर मनोज ने राकेश को कल की पूरी कहाने कह सुनाई राकेश ने मनोज को अधिक गंभीर होते हुए देखा, तो वह माहुल को हलका करने की कोशिश करने लगा कोई नई बात बता, ची तो सब जानते, आज तेरे साथ घटना घट गई तो तू परिशान हो रहा है रोज यही लड़ाई जगड़ा है, गरीव ऐसे ही पिसरो है मनोज के मन का विद्रो और भड़क गया पर यह तो गलत है ना, जो इमानदारी से महनत से अपना काम कर रहा है, उसे क्यों सुताया जाता है राकेश ने जीवन का विहवारिक ज्ञान सपाट तरीके से मनोज को देने की कोशिश की मनोज इसलिए आदमी महनत करतो, अपने मोडा मोडियन ने पढ़वातो, नेता पुलिसे दोस्ती करतो तुम्हाई पास पैसा होते तो थानेदार के मूबे मारते तुम्हे नेता विधायक कलेक्टर एस पी जानते तो विधानेदार से तुम्हारी सिफारिस कर देते पर तुम तो वो ठंठन गोपार, कोई ना जानता तुम्हे, ना तुम जानते काहू को मनोज को यह कड़वी बात पसंद नहीं आई मतलब पुलिस की कोई जिम्हेदारी नहीं है कि जूटे केस ना बनाए गरीबु पर अत्याचार ना करे वह नियम और सद्धानत की बात ही पकड़े हुए था लेकिन राकेश ने कठोर सच्चाई उसके सामने रखती तेरे जैसे लोग गाड़ी बाजी ना कर सकत लड़ाई जगड़ पुलिस के जरी सड़क पे मार पीट जित्ते बसके नाए मनोज कल से जिस घटना की कारण इतना परिशान था उस घटना को राकेश ने बहुत ही चलता हूँ और रोजमर्णा की घटना मांग लिया पर थानेदर की शकर र्याद करके मनोज को रह रह कर क्रोधा रहा था पर मैं उस थानेदर को नहीं भूल सकता राकेश भी अपने सिध्धान्त पर डटा रहा तो ना भूल सब थानेदर ऐसे ही होते हैं राजा हरीशंद ना होत कुछ अच्छे भी होंगे जो सही काम करते होंगे जूटे केस नहीं बनाते होंगे कानून के रक्षक होंगे मनोज की मनने कल्पना की मनोज की व्यथा अंदकार में प्रकाश की खोज कर रही थी कहीं से मैं आश्वाशन चाहता था कि नियाय पक्षिधरता अभी जिन्दा है पर राकेश उसे यह तसली किसी तरह देने को तयार ना था अच्छे थानेदार मैंने तो ना सुने पर मैंने सुना है SDM दुशन सिंग गरीबन की सुनतो है इमानदारी से काम करतो है बड़ी तारीफ सुनी है तु तो SDM दुशन सिंग से मिल ले हो सकता टैपो छूट जाए मनोज को राकेश की हैसला पसंद आई दुशन सिंग के नाम उसे उमीद दिखने रगी क्या दुशन सिंग मनोज की उमीदों पर खरा उतर पाएगा क्या हुआ सचाई का साथ देगा जानने के लिए सुनिए 12 फेल का नेक्स्ट एपिसोड